हालो डक्तर हलो कहिए क्या परिशानी है आपको डक्तर साथ कैसे कहूँ शरूम भी आती है और पूछना ही पड़ता है डक्तर अचली क्या बात है कि जो मेरी पैनिस है न उसका साइज बोच होता है जिससे मैं खुद के पर शर्म भी आती है देखे आदमी के पैनिस की लंबाई भूवलिक तोर के हिसाब से अलग अलग होती है बहुत सारी रिसर्च के बाद पता चला कि इसकी नार्मल लंबाई 2.8 से लेकर 2.9 तक होती है और उसकी परीदी 3.5 से लेकर 3.9 तक होती है पर जब यह इगलेट होता है त 4.7 से लेकर 6.3 तक इंचीज तक होती है और इसकी परीदी 4.7 से अच्छा आप मुझे एक बात बताईए क्या इस बात को लेकर कभी आपके पार्टनेर से आपसे कोई शिकायत की कि वो आपसे संतुस्त नहीं है या उने सैटिफ्रेक्शन नहीं है नहीं नहीं दॉक्टर सा जो मैं जेहर्ट स्ट्राइब पर जाता हूं तो खुद को शर्म हैसुस करता हूं मैं समझ सकती है आपकी परिशानी को लेकिन इसके लिए आपको मैंट्री स्ट्रोंग होना पड़ेगा क्योंकि पुरुषों में अपने पैनिस को लेके एक सेर्फ रिस्वेक्ट की बात होत और यह ली महिला को क्या पसंद है यह कैसे जाने हैं देखिए कभी-कभी मोटा पैनिस महिलाओं के लिए प्रोब्लम क्रेट कर सकता है क्योंकि सेक्स की दोरान उनका घरवाशे थोड़ा उबरा हुआ होता है और पैनिस उस पर चोट करता है जो महिलाओं के लिए बहुत ही जादा होती है चाहो तो यूँ कह लिजे कि उनका मोटापन महिलाओं को बहुत जल्द औरंगे जम तब पहुचा सकता है बात यहीं नहीं रुख जाती है बलके आप यह देखिए कि आप अपनी पार्टनर को फोर प्ले से कैसे खुश कर सकते हैं सिर्फ सेक्स्वल सेटिफ अगर कुछ कमी रह जाती है तो आप फोर प्ले द्वारा या इंटर सेक्स द्वारा भी वो कमिया पूरी कर सकते हैं अच्छा तो डोक्टर आप एक बात बता सकते हैं मेरे जैसे लोगों के लिए सेक्स का कुण सत्रिकाश करते हैं सेक्स प्रोसेस सेक्स से बहुत पहले हो दोसते है तो फोर फ्ले करते करते आपका मूड एकदम उत्तेजित हो जाता है उसके बाद आप सेक्स करना शुरू करते हैं और आप इधर उदर अपना टाइम स्पेन ना करके सेक्स में अपना फुरह ध्यान लगाते हैं और आपके लिए डोगी स्टाइल या वी कर सकते हैं क्योंकि उसमें मसल्स होते हैं एक्सरसाइज करने से मसल्स भी ठीक रहेंगे और स्वस्थे भी ठीक रहेगा जरकिन एक्सरसाइज करने से आपके पैनिस की मोटाई भी बढ़ेगी और उसकी परिदी भी बढ़ेगी कार्डियो एक्सरसाइज करने से आपका ब्लड सर्कूलेशन ठीक रहेगा और हां मजबूत कार्डियो आपके एरेक्शन को भी ठीक रखेगा और हां आप अपने मोटापे को ना बढ़ने दे वेट पर कंट्रोल रखे और अगर आप श्मोक कर रहे हैं तो अभी के अभी श्मोक छोड़ दें अपने हाट के लिए अपने लं सर्जिशी से या किसी और तरीके से पैनिस का सर्ज बढ़ाया सकता है देखिए कुछ लोग फैट इंजेक्शन ले रहे हैं जो आपकी पैनिस की शेप को बिगार सकते हैं सिलीकोन इंजेक्शन बहुत ही घातक शाबित हुए हैं और डर्मल ग्राफ्टिंग इसका टीशू बन सकते हैं आपके पैनिस की सेप को बिगार सकते हैं इसलिए आप पैनिस ट्रांस सर्जरी ना करवाई क्योंकि इसके कोई अच्छे रिजल्ट नहीं है और ना ही पैनिस को बढ़ाने के लिए आज कोई दवा बनी है तो अब आपके पास मात्र एक उपाई है जर्किन एक् अब थैल्कुड डिल्कॉ्ट करत थि ना का पास माद है तो अब करव म को कि लिए अपके और उत्यांज्ट एमेटर्व तार टार्स्टी कोई रिए जा हैं अबस्ने में अबस्टोंगतर्वाद्ट्ग थेने की सान्ब करेण आपके लिए पैस्टार्वार्गतर्वार्वा